आदरेने जाखर जी का विश्व के सबसे बड़ी पार्टी बहुत सौकत है और इस अफसर पर मैं पार्टी के राष्टे द्यक्ष आदरने नटे जी से अगरे करूँगा कि वे शब्दों के मात्र से जाखर जी का पार्टी में स्वागत करें जैसा भी अनिल बलूनी जी ने आपके सामने इस विशे को रखा है कि सुनील जाकर जी भारतिय जन्ता पार्टी की सद्वेस्टा लेकर भारतिय जन्ता पार्टी में शामिल हुए है मैं अपनी और से और पार्टी के करोणों कारे करता हूँ कि और से उनका भारतिय जन्ता पार्टी में स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ यह हम सब के लिए खुशी का विशे है कि सुनील जाकर जी जो एक अनुभवी नेता और जिन्होंने लगभग सारतीन दशक राजनीती में एक अपना स्थान बनाया है ऐसे व्यक्तित्व भारतिय जन्ता पार्टी में शामिल हुए है आपने कई जिम्मेवारिया निभाई हैं प्रदेश के कॉंग्रिस के एक समय अध्यक्ष भी रहे एलोपी भी रहे लोकसभा में भी रहे विधानसभा में लंबे अर्शे तक रहे और एक अपनी खास छवी पार्टी से अलग हट करके आपने स्थापित की और किसानों के नेता युवाओं के दिनों में जगा एक इमंदार छवी के साथ आप ने कई जिम्मेवारियों पर काम किया है आज मैंने आप सबसे पहले भी कहा था कि पंजाब में राष्ट्रवादी ताकतों का जो प्रथम स्थान है वो भारतिय जन्ता पार्टी ले रही है और इसलिए आवश्यक होता है कि राष्ट्रवादी विचार रखने वाले सभी लोग भारतिय जन्ता पार्टी के साथ जुडे और मजबूती प्रदान करे पंजाब इस अबादर स्थाट more than 550 kilometers border is along with Pakistan there are issues related to drugs there are issues related to terrorism there are issues where it is the endeavor from the Pakistan side is to make it a gateway for all activities which is going on which may be not which may be detrimental to India तो ऐसे में राष्ट्रवादी ताकतों का मजबूत होना पंजाब में आज की आवशकता है और आज पंजाब में भारतिय जन्ता पार्टी opposition की आवाज बन करके आ रहे है और इसलिए मैंने उसमें भी कहा था कि बहुत लोग कांग्रेस से और अकाली दल से भी जो भी राष्ट्रवादी ताकतों के साथ जुड़ना चाहते हैं वो भारतिय जन्ता पार्टी के साथ आना चाहते हैं इस कड़ी में मैंने पहले कहा कि एक अपनी छवी रखने वाले ऐसे सुनिल जाकर जी ने आज भारतिय जन्ता पार्टी की सदस्ता ली है और मुझे पूरा विश्वास है कि हम सबके साथ मिल करके हम पंजाब को एक नए मुकाम पर ले जाएंगे और राश्ट्रवादी ताकतों को मजबूत करमे में उनका अनुभव का हमसद उप्योग करेंगे और पार्टी मजबूत होगी पंजाब को मजबूत करने के लिए पंजाब को मजबूती प्रदान करने के लिए और उसमें सुनील जाकर जी का विशेश योगदान रहने वाला है मैं पुना आपका अभिनंदन करता हूं स्वागत करता हूं और मैं निवेदन भी करूँगा सुनील जी से कि आप जरूर कुछ अपने उद्गार कहें बहुत बहुत दन्यवाद आधर निये बीजेपी के अध्याक्ष नड़ा साथ जो आपने मुझे से व्यक्ति को माननिये प्रदान मंतरी रिनेंदर मोदी जी माननिये देश के ग्रह मंतरी अमिश्या जी उनके साथ उनकी सहमती से मुझे से व्यक्ति को आज अपनी पार्टी में शामिल होने का ये मौका दिया मैं अबारियों मंच पे जो मजूद हमारे परबारियानिल बालूनी जी हैं मैं अबारियों खास तोर पे प्रवेश वर्मा जी का जो खास तोर पे इस बौके पे याँ पहुंचे हैं मैं अबारियों अर्विंद खना जी का मैं आबारियों मत훈म मंजिंदर सिंग सरसा जी का मैं अबारियों प्रमेंदर जी का कि आप सब के सह्योग से आज इस बीजेपी के मंच पे नड़ा साब की आजरी में बीजेपी में सामिल होने का मौका आपने दिया धन्यवाद नड़ा साब कोई असान काम नहीं होता पचास साल का समंध मेरा कॉंग्रेस से है हमारी तीन पीडियां कॉंग्रेस पार्टी में सन 1972 से लेके आज 2022 तक हमने पार्टी को अपना परिवार समझ के अच्छे बुरे समय में साथ रहें और एक चीज जो मैं समझता हूँ जिसकी वजह से जिस आत्मियता से और जिस खुले दिल से बीजेपी के शीर सनेतरितव ने और नड़ा साब ने आज मिलने को मौका दिया है उसका सबसे बड़ा कारण था कि सुनील जाखड ने राजनिती को निजी स्वार्थ के लिए इस्तेमाल नहीं किया सुनील जाखड ने कभी तोड़ने का काम नहीं किया आमने सभी हमेशा कोशिश की है शायद सफलता ना मिलियो जोड़ने का काम की है और मैं एक ऐसे सूपे से समंध रखता हूँ एक ऐसे प्रांथ से आता हूँ जो गुरुओं, संतों, पीर, पेगंबरों की दर्ती मानी जाती है अगर राष्ट्रियता की बात जैसे नड़ा साभ ने बार बार जिस बात को इंफिसाइज की है आज अगर जहां देश की जरूरत राष्ट्रियता की बावना की है वहां अगर राष्ट्रियता कहीं से चलू होती है जिसे कहते हैं और श्परूंग अगर सुनील जाखर ने आज एक परिवार से 50 साल का रिष्टा तोड़ने की नौबत आई तो कोई आधार बूत बाते थी किसी कोई व्यक्तिकत जगड़ा नहीं था जगड़ा राष्टरिता को लेके पंजाब की अखंड़ता को लेके पंजाब की जो बाईचारा है बाईचारिक सांज है जिसको की टेर्रिजम एक फोर सेवन की गोड़िया नहीं तोड़ पाई जहां आपसी बाईचारे में चाहे वो सिख हों चाहे हिंदू हों उनके अंदर किसी किसम का कोई द्वेस्ट की बाउना पैदा नहीं होई 25,000 से ज्यादा पंजाबियों ने कुर्बानी दी पर आप भी कवाएं साब पडोसी दे आपका तो पडोसी सुबह है आप तो माचल से चलते हैं पंजाब के बीच में सोके जाते हैं कभी भी कोई फरक नहीं है किसी किसम का कोई किस सोची नहीं आई और उसी राष्टित्या की भावना के लिए पहरा दे के सुनील जाखड ने अपनी 50 साल की जिंदिकी का वोई मूल मंतर था परंतु दुख इस बात का है मैं बड़े बरेमन से कह रहा हूं कि आज जब अपने परिवार से नाता तोड के दूसरी जगे जब नाम पे नहीं तोड सकते पंजाब को आप परसंटेज में नहीं दे सकते कि यह अमुक जो धरम है अमुक जाती है अमुक समुदाय है उसकी परसंटेज कितनी है 30 परसंट है 40 परसंट है 15 परसंट है मैं समझता हूं पंजाब एक सूबा है जिसने देश के लिए टेंपलेट has established a template for the country. Every single citizen has the same right as anybody else. सब को बराबरी का, there is no second class citizen in Punjab. और इस बावना को लेके Punjab अगर नहीं प्रसुबा रहा है, चाहे वो, हमने देश की सिमाओं पे लड़ाई लड़ी है, चाहे देश के विकास में, हर सुब परांत में पंजाब ने अपना नाम कमाया है. कुछ लोग बात करेंगे, क्योंकि हुआ क्या, कोई एक व्यक्ती की बात नहीं है, कि एक व्यक्ती ने बोल दिया, और समंद तूट गया. वो कना कच्ची यारी है निसान, इस तरह नहीं तूटा करती. यह कुछ शीशा नहीं है, जो पचास साल का समंद है. कहते हैं, कुछ शीशा नहीं है, कि पहले हम इनसान हैं, हमने रिष्टों को निभाया है, असूलों की तरह, पर जब असूल ही तूट जाएं, जब हम अपने सिद्धान से हट जाएं, अपनी आइडियोलोजी से हट जाएं, तो मैं समझता हूँ, इस इस अरा इट टाइम टू है, री तिंक. उसको सारा सोचना पड़ता है, कि हम जा किस तरफ रहें, आज किस तरफ बड़े जा रहें, तो उसको लेके, मैं समझता हूँ, कि निरने लिया गया, और क्यों निरने लिया गया, बीजे पी के पास मैं, क्यों बीजे पी के, आपके यहाज मंच पे बैठा हूँ, सब तरह तरहें की अटकले लगाई जा रही थी, सुनील को लेके, कियास लगाय जा रहे थे, क्यों बड़ा सभावी था, जिस दिन से निर्ड़ा सावा आपने देखा, कि मैंने गुड़बाई बोला, मेरी तरफ से तो गुड़बाई 11 तरही को, जिस दिन मैंने देख लिया, कि आवाज के उपर पबंदी लगाने के लिए, नोटिसेज जाने किये जा रहे हैं, तो आवाज नहीं रोकी जा सकती, सुनिल को आप पद से अटा सकते हो, किसी से दूर कर सकते हो, सुनिल की आवाज गिर भी नहीं रखी जा सकती, आवाज राश्ट रिता के लिए उठेगी, पर अन्तु क्या कारण बने, नहीं साब मैं आज कुछ बातें आप से शेया आपके पास है, मुझे पता आपको जैपर भी जाना है, पर दो मिनिट में लूँगा आपके कीमती समय के, पार्लियमेंट के अलावा मुझे डेड़ साल पार्लियमेंट में काम करने का मौका मिला सरसाजी, पर उसके बाद पार्लियमेंट से बार मेरी मुलाकात हुई मानिये परदानमंत्री से, जब वो पंजाब आए, करतारपुर कोरिडर, एक बहुत लंबे समय कि मांग बलूनी जी जो सारे सिक समुधाय की नी पूरे पंजाबियों की, जो भी विक्ति पंजाब से परवेश जी चुड़ावें सबका था कि हमें करतारपुर साब जाके हमें अपनी बात शर्दा नमन करने का, उसकी संबाल का, उस हमारे गुरू गर का हमें को मौका मिले, उस समय ये सुबागय था कि मुझे वहाँ पर प्रदान मंतरी जी के पास बैठके गुरू का लंगर शर्कने का मौका मिला, उन से बात करने का मौका मिला, उनके बावनायं समझी, वो तो एक मुलाकात थी एक मुलाकात से 50 साल के समझनी तूटते हैं पर उन्तु मेरा हमेशा ये बावना रही है कि पंजाब कुर्बानियां बहुत दी हैं टेर्रिजम के अंदर कुर्बानियां दी है देश की रक्षा के लिए जब भी मौका पड़ा है चाहे जब से धाड़ होई पंजाब आने लगे हैं चाहे उसके बाद पाकिस्तान हो चाहे नहों हर सूप पंजाबियों नो कुर्बानियां दी है और उस कुर्बानियों को चलते मेरे एक मानना था हमेशा ही कि भी मौका लगा तो प्रियास करेंगे कि पंजाब को एक स्पेशल स्टेट का होती हैं और उसका जीता जागता सबूत है जब मानियों प्रदान मंतरी ने लाल किले पे हिंद की चाधर गुरु तेग बादर जी का चार सुवां प्रकाश दिवस मनाया तो मैं समझता हूं कि उनके जो सबसे ज़्यादा कटर विरोधी थे उन्होंना भी अपने दिल में सो विकार किया कि वो पंजाब की नबस समझ गए हैं पंजाब की जो बावना है कि पंजाबी मिलजुल के मानस की जाथ सब एको पहचानवे कहां कशमीर के पंडितों को लेके चाहे आज तक संगर्ष चल है कब गुरु साब ने यहां पर इन मुगलों के पास आके अपनी कुरुबानी दी थी और मैं समझता हूं उस बावना को नमन है उस बावना को जितना भी कहें चाहे बहुत से मानिय परदान मंतरी ने अपने कार्यकाल के दौरान बहुत से से काम की हैं पर एक पंजाबी के तोर पे मैं शैद किसी को अच्छा ना लगे मैं समझता हूं ये जो उनका एक कदम था ये एक इस लेंड मार्क इसने अपने आप लोगों की बावनाएं लोगों की आज बावनाएं उनके साथ जुड़ी है और मैं समझता हूं कि आज मेरा ये सोबाग्या है कि पंजाबी उने के नाते और गुरु साथ की उस दर्ती से आते हुए जैसे गुरु नानक देवजी के बारे में अलामा इकबाल ने कहा था कि फिर उठी सदा आखरी एक तोहीद की पंजाब से मर्दे का मिलने जगाया हिंद को एक फिर खाल से आज मैं समझता हूं फिर वही बावना प कि आप लोगों के सहोग आपके मार्कदर्शन मानिय प्रदानमंत्री अमेश्याजी के मार्कदर्शन में अगर मैं रती बरवी देश में और पंजाब के लिए उस अखंडता को कायम रखने में काम्याब होता हूं तो मेरा जीवन सार्थक मैं मानूँगा आपका बहुत-ब हूं तो